Zaika India ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे हेल्दी और टेस्टी mooli ki sabji. इसकी रेसिपी बहुत ही आसान है, तो चलिए शुरू करते हैं। डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। mooli ki sabji बनाने के लिए हमने यहाँ पर 750 ग्राम मूली ली है। तो हम मूली को इसके पत्तों से पहले अलग कर लेंगे। इसे हम अच्छी तरह धो लेंगे और मूली को काटेंगे, साथ ही में इसके जो पत्ते हैं इन पत्तों को भी हम बारीक काट लेंगे। और हमने यहाँ पर 3 tbsp तेल गरम कर लिया है। इसमें ऐड कर देंगे 1 tsp बारीक कटा हुआ लहसुन और लहसुन का कलर चेंज होने तक हम इसे तेल में फ्राई कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि लहसुन का कलर थोड़ा सुनहरा होने लगा है। इस स्टेज पर हम इसमें हाफ टी स्पून जीरा ऐड कर देंगे और जीरे के चटकने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे मीडियम साइज़ के 3 टमाटर। और टमाटर को तेल में तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये थोड़े सॉफ्ट ना हो जाए। टमाटर के सॉफ्ट होने तक हमने इसे तेल में फ्राई कर लिया है। और इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। तो 1 tsp अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करके इसका कच्चापन दूर होने तक इसे भी हम फ्राई कर लेंगे। तो अदरक लहसुन का कच्चापन दूर होने तक 1 मिनट तक मैंने इसे फ्राई कर लिया। अब मैं इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करूँगी, जैसे कि 1 tsp लाल मिर्च पाउडर, 1 tsp धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसार या फिर हाफ टी स्पून नमक। मिला लेंगे इसे। और मसालों की भुनाई करते वक्त हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। तो 1/4 कप पानी ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो 5 से 7 मिनट तक हमने मसालों को लो फ्लेम पर अच्छे से भून लिया है। अब हमने जो मूली बारीक काट कर रखी हुई है उसे इसमें ऐड कर देंगे। अक्सर जब भी हम मूली लाते हैं तो उसके पत्तों को हम फेंक देते हैं, लेकिन जब मूली को इसके पत्तों के साथ पकाएंगे तो बहुत ही बढ़िया सब्जी बनेगी और ये बहुत ही हेल्दी है, क्योंकि इसमें विटामिन सी और फोलिक एसिड भरपूर मात्रा में पाया जाता है और पाचन तंत्र को दुरुस्त करती है। तो आप इस रेसिपी को इन सर्दियों के मौसम में ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, क्योंकि अभी आपको मार्केट में ये इजीली मिल जाएगी।
तो इसे मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और इसमें एक चौथाई कप पानी ऐड कर देंगे और इसे हम कवर करके पकाएंगे। तो देखिए, सब्जी के पकने के दौरान हम इसे पूरी तरह कवर नहीं करेंगे, इस तरह आधा कवर कर देंगे। ऐसा करने से मूली के पत्तों का जो हरा रंग है वो बरकरार रहेगा। तो मीडियम फ्लेम पर कुछ देर तक इसे पकने देंगे। तो देखिए, यहाँ पर मीडियम फ्लेम पर सब्जी को पकते हुए पाँच मिनट हो चुकी है। तो आप देख सकते हैं कि इसमें से कितना पानी रिलीज़ होने लगा है। तो इस स्टेज पर एक बार इसे चला लेंगे और फिर से इसे आधा कवर कर देंगे और अब हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पर इस सब्जी को पकने देंगे और बीच-बीच में इसे चेक करते रहेंगे। सब्जी के गलने तक हमने इसे लो फ्लेम पर 10 से 12 मिनट तक और पका लिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अभी भी इसमें थोड़ा सा पानी बाकी है। तो अब हम गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे और हाई फ्लेम पर इसे थोड़ा भून लेंगे ताकि इसका जो पानी है वो ड्राई हो जाए। तो दो मिनट तक हाई फ्लेम पर भूनने के बाद आप देखेंगे कि इसका पानी अच्छे से ड्राई हो चुका है। तो ये देखिए कितनी बढ़िया mooli ki sabji बनकर तैयार हुई है। अब हम इसे सर्व कर लेंगे। तो देखा आपने कैसे झटपट कुछ ही मिनटों में कितनी बढ़िया हेल्दी और टेस्टी सब्जी बनकर तैयार हो गई। आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि ऐसी ही आसान, सिंपल और यूनिक रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे Zaika India ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।